Hello everyone, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel APNA VIDYALAY। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने
आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे इंग्लिश का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके बोर्ड एग्जाम में चार नंबर के आते हैं, वह है इंग्लिश में सेंट्रल आइडिया लिखने का ट्रिक। तो यहाँ पे हम आपको बताएंगे कि इंग्लिश में अगर आपके बोर्ड एग्जाम में कोई भी सेंट्रल आइडिया आ गया तो आप लोग किस तरीके से उसको ट्रिक से लिखेंगे जिससे टीचर आपको सौ परसेंट गारंटी की पूरे के पूरे नंबर देंगे। तो यहाँ पे देखिए बिना पढ़े बिना याद किए ट्रिक से, यानी आपको अगर आप लोग सेंट्रल आइडिया पढ़े भी नहीं है, याद भी आपको नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे आप लोग किसी भी सेंट्रल आइडिया को, कोई भी आपके बोर्ड एग्जाम में सेंट्रल आइडिया आ गया तो आप लोग उसको कैसे लिखेंगे ट्रिक से। इंग्लिश पढ़ने भी नहीं आता और लिखने भी नहीं आता, फिर भी आप लोग हमारे इस ट्रिक से अपने बोर्ड एग्जाम में सेंट्रल आइडिया लिख देंगे और टीचर आपको सौ परसेंट गारंटी की टीचर खुश होकर आपको पूरे के पूरे नंबर देंगे। तो यहाँ पे वो कौन सा ट्रिक है और आपको कैसे लिखना है, तो यहाँ पे हम आपको बोर्ड एग्जाम की कॉपी पर लिख के बताएंगे और आपके पेपर में किस तरीके से आता है। तो सबसे पहले आप लोगों को वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना है और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंडों में शेयर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए आपके बोर्ड एग्जाम में इस प्रकार सेंट्रल आइडिया लिखने के लिए आता है और ये चार नंबर के होते हैं, जिसमें से आपके तीन दिए होते हैं और एनी वन किसी एक पर आपको सेंट्रल आइडिया लिखना है। ठीक है, जैसे यहाँ पे तीन दिए हुए तो इसमें से आपको किसी एक पे लिखना है। तो यहाँ पे हम आपको ऐसे ट्रिक बताने वाले हैं जिससे कि आप लोग इसमें से किसी भी सेंट्रल आइडिया, ठीक है, आप लोग जो भी चाहें इसमें से किसी भी सेंट्रल आइडिया पे आप लोग सेंट्रल आइडिया आसान तरीके से बिल्कुल ट्रिक से सिर्फ लिख सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे आपको किस तरीके से लिखने हैं सेंट्रल आइडिया, तो यहाँ पे देखिए ये रहा बोर्ड एग्जाम की कॉपी। ठीक है, इस तरीके से ये बोर्ड एग्जाम की कॉपी रहा। तो इसमें आपको सबसे पहले तो क्वेश्चन नंबर डाल देना है। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे हमने डाल दिया आंसर टू क्वेश्चन नंबर। अब जितना भी क्वेश्चन पे, यानी कि कितने क्वेश्चन पे दिया हुआ है नंबर पे, दसवें नंबर पे, ठीक है, तो आपको यहाँ पे डाल देना है दसवां। इस तरीके से आपको टेन डाल देना है इस केस से। ठीक है, तो यहाँ पे आपको डालने के बाद अब देखिए आपको क्या करना है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको आप जो सेंट्रल आइडिया कर रहे हैं उसका नाम लिखना है, यानी कि आप लोग इन तीन सेंट्रल आइडिया जो आपके पेपर में दिए हुए इसमें से आप लोग कौन से सेंट्रल आइडिया को कर रहे हैं उसका आपको नाम इसी में से बिल्कुल स्पेलिंग देखकर सही सही लिख देने हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपको लिख देने हैं, जैसे यहाँ पे हमने कीपिंग क्यूट का लिख दिया। ठीक है, तो इस तरीके से हमने मीनिंग देखकर यहाँ पे लिख दिया, आपको भी ऐसे लिख देना है। फिर उसके बाद देखिए अब यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे आपको क्या करना है, हेडिंग डालना है इस तरीके से सेंट्रल आइडिया। ठीक है, जैसे हमने डाला, यहाँ पे आपको ब्लैक स्केच से हेडिंग डालना है। इस तरीके से आपको डालने के बाद अब यहाँ पे देखिए क्या करना है आप सभी को। तो यहाँ पे देखिए आपको सेंट्रल आइडिया की मीनिंग आपके पेपर में दिया हुआ है, वहां से आप लोग सही सही बिल्कुल यहाँ पे लिख दीजिए।
हेडिंग डालने के बाद यहाँ पे देखिए अब हमारा ट्रिक स्टार्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए द पोयम, अब यहाँ पे देखिए द पोयम की मीनिंग आई होप कि सबको याद होगी, ठीक है। अगर नहीं याद है तो प्लीज़ याद कर लो आप लोग। तो यहाँ पे द पोयम हो गया, फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या है, कीपिंग क्विट। अब यहाँ पे इसको तो हमने याद नहीं किया है, ठीक है, इसको तो ये तो पेपर में दिया हुआ है, तो वहाँ से आपको क्या करना है कि जो भी आप लोग Central idea कर रहे हैं उसकी मीनिंग यहाँ पे बिल्कुल सही सही पेपर में से देखकर लिख देने हैं, ठीक है। और इसे आपको क्या करना है, ब्लैक पेन से, जैसे हमने यहाँ पे लिखा है ना, इस तरीके से ब्लैक पेन से आपको क्या करना है, इस तरीके से लिख देना है, ठीक है। यहाँ पे लिखने के बाद आपको इसको क्या करना है कि इन्वर्टेड कामा में इसको लिखना है, जैसे हमने यहाँ पे इन्वर्टेड कामा लगाया हुआ है, ठीक है। ये देखिए जो ट्रिक हमने आपको बता रहे हैं ना, ये आपका फर्स्ट पेज को देखते ही टीचर इतना खुश हो जाएगा कि आपको पूरे के पूरा नंबर देगा और सिर्फ आपका ऊपर के ही लाइन को चेक करता है टीचर, ठीक है। और जो यहाँ पे हम आपको बता रहे हैं कीपिंग क्विट को, ठीक है, यहाँ पे कामा इन्वर्टेड कामा में लिखने के लिए यही टीचर देखकर आपको पूरे के पूरे नंबर देते हैं टीचर। जब भी चेक करते हैं Central idea तो सिर्फ यही देखते हैं, ठीक है। इसके बाद वो कोई भी आपका लाइंस नहीं पढ़ते हैं। तो यहाँ पे देखिए, फिर उसके बाद यहाँ पे कीपिंग क्विट्स, फिर उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे देखिए हैज बीन कंपोज्ड, ठीक है। इतना अगर आपको याद है तो आप लोग लिखिए, अदरवाइज अगर नहीं याद है तो उसके लिए भी हम आगे आपको ट्रिक बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए हैज बीन कंपोज्ड, फिर उसके बाद बाई, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे जैसे आपको क्या है कि याद है अगर राइटर का नाम तो आप लोग लिखिए, जैसे यहाँ पे हमने लिखा हुआ है पब्लो नेरुदा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको याद है तो आप लोग इसको कामा में, ठीक है, ब्लैक पेन से लिख सकते हैं, अगर नहीं याद है तो आप लोग मत लिखिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, in this poem the poet has describe about human life, ठीक है। आप लोग कोई भी Central idea आ जाए, जो भी Central idea होता है वो एक मनुष्य पे ही बनाए जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे आपको क्या करना है, in this poem the poet has describe about human life, ऐसे लिख देना। अब देखिए इसका अर्थ क्या है, शांत रहने वाले कविता, ठीक है, पब्लो नेरुदा द्वारा रचित है। इस कविता में कवि ने मानव जीवन का वर्णन किया है, ठीक है। डिस्क्राइब मीन्स क्या होते हैं, वर्णन करना, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको क्या करना है, लिख देना है। अब देखिए अगर आपको याद हो रहा है तो लिखिए, अदरवाइज सिर्फ आप लोग द पोएम कीपिंग क्विट यानी कि जो भी यहाँ पे आपको Central idea करना है सिर्फ उसी का नाम लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अब इतना करने के बाद आपको देखिए जैसे कि आप लोग अगर Central idea याद करके लिखेंगे, अगर आपको याद हो गई है और आपको लिखने आता है तो कोई बात नहीं, ठीक है। अगर आपको नहीं आ रहा है तब आप लोग इस ट्रिक को लगाइए, अगर आप लोग को याद भी हो रहा है फिर भी आप लोग ऐसे लिखेंगे तभी आपको पूरे के पूरे यानी लिख देंगे, ठीक है। अगर आप लोग इस ट्रिक का यूज़ नहीं करेंगे जैसे यहाँ पे हमने किया है, तब भी आपको सिर्फ दो नंबर ही मिलेगा, पूरे नंबर नहीं मिलेंगे। अगर इस ट्रिक का यूज़ करके आप लिखेंगे तभी आपको चार नंबर मिलेंगे, जैसे यहाँ पे हमने लिखा है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको लिख देना है। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे आप लोग दस लाइन के बजाय यहाँ पे हम सिर्फ आपको दो लाइन कह रहे हैं कि आप लोग इसका प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। The poem यहाँ पे, फिर उसके बाद जो लिख रहे हैं उसका नाम, फिर हैज़ बीन कंपोज्ड बाई, अगर लेखक का नाम याद है तो लिखिए, अदरवाइज मत लिखिए। फिर उसके बाद in this poem the poet has describe, ठीक है, अबाउट ह्यूमन लाइफ, इस तरीके से आपको लिख देना। अब इसके बाद देखिए आपको कौन सा ट्रिक यहाँ पे इसके बाद लगाना है। तो यहाँ पे देखिए आपको इंग्लिश पेपर के फर्स्ट पेज में सेक्शन ए रीडिंग दिया है, उसमें कुछ लॉन्ग पैसेज दिए होते हैं, ठीक है। उसमें आपको क्या करना है कि इतना लिखने के बाद, जितना हमने आपको Central idea में बताया उतना लिखने के बाद आपको क्या करना है, जैसे इसमें से क्या करना है, कोई लाइंस आपको लाइंस भी उठाने के तरीका और ट्रिक पता होना चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ से आपने जैसे फुल स्टॉप, यहाँ पे फुल स्टॉप है ना, यहाँ से फुल स्टॉप यानी आपको जब भी लाइंस उठाने हैं तो शुरू से स्टार्ट से नहीं उठाने हैं, बल्कि आपको बीच से कहीं फुल स्टॉप से उठाने हैं। तो जैसे यहाँ पे आपको फुल स्टॉप बाई से आपने स्टार्ट कर दिया, तो यहाँ से आप लोग, ठीक है, यहाँ पे आप लोग लास्ट लाइन या यहाँ तक आप लोग मोस्ट तक क्या कीजिए, उसके बाद जितना हमने बताया Central idea में उतना लिखने के बाद आप लोग यहाँ से यहाँ तक उसमें लिख दीजिए, ठीक है। ऐसे लिख देंगे जैसे यहाँ पे हमने बताया, ठीक है। यहाँ पे डिस्क्राइब अबाउट ह्यूमन लाइफ, तो यहाँ पे जो, यहाँ पे आपको हमने जो डैश डैश किया ना, यहाँ पे आपको वही ट्रिक लगाना है जो हमने आपको पैसेज में से बताया, तो यहाँ पे आपको लिख देना है। इसी तरीके से आप लोग पूरा उसको लिखने के बाद, ठीक है, यानी कि आप लोग डेढ़ पेज लिखिए तब जाके आपको चार नंबर पूरे मिलेंगे। तो आप लोग डेढ़ पेज उसी तरीके से जैसे हमने वहाँ से बताया, ठीक है, इस पूरे पैसेज को हमने जैसे हमने बताया यहाँ से दस लाइन कम से कम आप लोग उठाकर इसमें लिख दीजिए, ठीक है। लिखने के बाद क्या होगा कि जब भी टीचर आपकी Central idea चेक करते हैं, ठीक है, तो वो सिर्फ आपके यही फर्स्ट लाइन देखते हैं और इसी ट्रिक को देखते हैं जो यहाँ पे हमने बताया। और यहाँ पे देखिए आप लोग को इसको लिखते समय, ठीक है, आपकी जो हैंडराइटिंग है वो सुंदर व आकर्षक क्लियर होना चाहिए। इससे टीचर काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस होते हैं और आपको पूरे नंबर देते हैं। अगर आपकी हैंडराइटिंग सुंदर नहीं है तो आपको क्या करना है, दो वर्डों के बीच में एक पेन की जगह इस तरीके से छोड़ छोड़ कर लिखना है, जिससे कि आपकी हैंडराइटिंग अच्छी लगेगी, ठीक है। क्योंकि मेरी भी हैंडराइटिंग अच्छी नहीं है, लेकिन हमने ऐसा लिखा तो मुझे लग रहा है कि कुछ अच्छे दिख रहे हैं। अब आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट यहाँ पे आपको कॉपी में कहीं भी कट पिट बिल्कुल नहीं करनी है, ठीक है। अगर कहीं भी गलत भी हो गया तो उसको आपको काटना नहीं है, ओके। तो इस तरीके से आप लोग Central idea लिखिए, सौ परसेंट फुल गारंटी है कि आपको पूरे के पूरे चार नंबर मिलेंगे, ठीक है। आप लोग इसी ट्रिक से लिखिए। और हाँ, अगर आप लोग याद करना चाहते हैं Central idea, याद करके लिखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पे अपलोड है my mother at sixty six central idea, और ए things of beauty, ठीक है, आप तुरंत जाइए और उसको याद कर लीजिए क्योंकि वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे कीपिंग क्यूट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप लोगों को इसी तरीके से बिना पढ़े आर्टिकल लिखने की ट्रिक की वीडियो चाहिए तो चैनल पे अपलोड है, आप लोग तुरंत जाकर देखिए, ठीक है। और हाँ, लेटर लिखने की ट्रिक और लॉन्ग आंसर लिखने की ट्रिक बिना पढ़े आपको चाहिए तो आप लोग तुरंत जाइए और हमारे चैनल पे अभी कल ही वीडियो अपलोड हुआ है, तुरंत जाकर देख लीजिए, ठीक है। और हाँ, आप लोगों को my mother at sixty six और ए things of beauty की, ठीक है, लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप लोग ओपन करके वहां से ओपन करके देख लीजिए, ठीक है। और आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और हाँ, अगर आपको ये ट्रिक पसंद आया हो तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और कमेंट करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you.
आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे, जिससे कि हमारे द्वारा भेजी गई सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। कमेंट करना ना भूलें। Thank you, all the very best, bye bye.